हेलो फ्रेंड्स, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। जी हाँ, सत्रह अठारह अठारह उन्नीस GST रिटर्न की बात इस वीडियो में मैं आपके साथ करूँगी कि कौन सी अभी आप फाइल कर सकते हैं, कहाँ पे आप LATE FEES बचा सकते हैं एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट जो ड्यू डेट एक्सटेंशंस की सभी वेट कर रहे हैं, कौन कौन सी डेट्स हैं जिनके EXTEND होने के चांसेस हैं, कितने हैं और कब तक EXTEND हो सकती हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा सभी इंपॉर्टेंट अपडेट्स के लिए। तो हमारी अपकमिंग डेट्स को आपको नहीं भूलना है, जो डेट्स अभी आने वाली है उनको आपको ध्यान में रख करके चलना है। अभी हम बात कर रहे हैं उन डेट्स की जो अभी एट प्रेजेंट फाइनल है, जिसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपकी 18-19 की G S T R nine and nine C जो आपको थर्टी फर्स्ट अक्टूबर तक फाइल करनी है। हालांकि इसकी डेट एक्सटेंशन के लिए जो है काफ़ी ज़्यादा उम्मीद लगाई जा रही है और ट्वेंटी सेवेंथ अक्टूबर को इसकी हियरिंग भी है, जहां पे उम्मीद लगाई जा रही है कि आपको डेट एक्सटेंशन मिल जाएगी, लेकिन कितनी मिल जाएगी या मिलेगी भी नहीं, इसको लेकर के अभी भी कंफ्यूजन है। ज़्यादा एक्सटेंशन आपको नहीं मिलेगी, अगर मिल भी गई तो जैसा कि मैंने अपनी पिछली वीडियोस में भी आपको बताया है, G S T R nine और नाइन सी के लिए आप ज़्यादा एक्सटेंशन की उम्मीद मत रखिएगा। हफ्ते दस दिन पंद्रह दिन की एक्सटेंशन आपको मिल सकती है। अभी ये फाइनल नहीं है लेकिन मिल सकती है अगर दी गई तो। तो G S T R nine nine C का जो काम है, पेंडेंसी है, वो आपको कर लेनी है इकतीस अक्टूबर दो हज़ार बीस तक। नेक्स्ट हमारी इंपॉर्टेंट जो है G S T R one. G S T R one अगर आप क्वार्टरली फाइलर्स हैं तो जुलाई अगस्त सितंबर के लिए थर्टी फर्स्ट अक्टूबर तक आपको अपनी G S T R one file करनी है। G S T R one के बाद हमारी इम्पोर्टेंट जो रिटर्न जिसकी अभी हमने बात करी है G S T R nine की, कि G S T R nine की मैं आपको डेट बता चुकी हूँ। उसके बाद सत्रह अट्ठारह अट्ठारह उन्नीस की जो रिटर्न है, कौन सी रिटर्न की मैं बात कर रही हूँ? मैं बात कर रही हूँ दोस्तों G S T R four की। जी हाँ, LATE FEES और पेंडेंसी अगर आपकी फाइनेंशियल ईयर सत्रह अठारह अठारह उन्नीस G S T R four अभी तक पेंडिंग है तो आपके पास एक आखिरी मौका है उसकी LATE FEES बचाने का। जैसे G S T R three B के लिए आपको एमनेस्टी स्कीम ला करके आखिरी मौका दिया गया था ना, G S T R four के लिए भी आपको दिया गया है। तो G S T R four की LATE FEES बचा लीजिए। अगर आपकी TAX लाइबिलिटी निल है तो LATE FEES आपकी ज़ीरो है। अगर आपकी TAX लाइबिलिटी बनती है तो फाइव हंड्रेड पर रिटर्न की कैपिंग लग गई है, जैसे थ्री बी के केस में लगी थी और काफ़ी सारे लोगों ने मिस कर दी थी, इसी वजह से दोबारा से वो डिमांड की जा रही है। डिमांड बिल्कुल जेन्युइन है क्योंकि अभी भी जो कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन है वो पूरी तरह से ठीक नहीं हुई है। इंस्टेंट केसेस अब बढ़ ही रहे हैं। आप देख पा रहे होंगे कि अभी भी पेंडेमिक है, केसेस दिन प्रतिदिन बढ़ते ही जा रहे हैं, तो उनकी जो डिमांड है वो बिल्कुल ही जेन्युइन है, लेकिन सरकार अभी तक उस पर कोई भी एक्शन लेने के मूड में नहीं है, ना ही उस पर कोई विचार चल रहा है। एमनेस्टी स्कीम पर अभी तक कोई विचार नहीं चल रहा है। अभी तक का अपडेट मैंने आपको दिया है। हालांकि प्रेशर बनाया जा रहा है, रिप्रेजेंटेशंस गवर्नमेंट के पास गई हुई हैं, काफ़ी ज़्यादा प्रेशर बनाया जा रहा है, लेकिन गवर्नमेंट अभी भी विचार नहीं कर रही है। बहुत ही मुश्किल है कि एमनेस्टी स्कीम दोबारा से आए, हालांकि कोशिश हम करेंगे। तो आपके पास है G S T R four की LATE FEES बचाने का मौका, तो G S T R four की LATE FEES बचा लीजिए। सत्रह अठारह अठारह उन्नीस की अगर अब अभी तक आपकी पेंडिंग है तो इकतीस अक्टूबर तक आप अपनी फाइल कर लीजिएगा। G S T R ten की LATE FEES बचाने का भी आपके पास मौका है। G S T R ten जो आपकी लग जाती है ना टेन टेन थाउजेंड रुपीज़ की, वहाँ भी अब आपकी फाइव हंड्रेड रुपीज़ की कैपिंग कर दी गई है। इकतीस दिसंबर तक का आपका समय है, इकतीस दिसंबर तक आप फाइल कर लीजिए। फाइव हंड्रेड जो है मैक्सिमम LATE FEES लगेगी। तो ये इंपॉर्टेंट इसलिए मैंने आपको बार बार अपडेट करा रही हूँ क्योंकि दोस्तों देखिए, जैसे आपको एक बार रिलीफ दिए गए थे G S T R three B को लेकर के, वो रिलीफ अब जो है या ई वे बिल को लेकर के जो रिलीफ दिए गए थे, जिनके एक्सटेंशन की उम्मीद लगाई जा रही थी कि ये फर्दर EXTEND होंगे, तो EXTEND तो हुए नहीं, उल्टा गवर्नमेंट ने अब वो रिलीफ वापस लेने स्टार्ट कर दिए हैं, यानी कि दोबारा से जो है एप्लीकेबल कर दिए हैं वो सभी चीज़ें जो LATE FEES को लेकर के थी, ई वे बिल को लेकर के थी। और अभी रिसेंटली मैंने आपके साथ अपडेट शेयर किया है, जो आज ही शेयर किया है कि जो ई वी सी के थ्रू उन्होंने फैसिलिटी दी थी ना कंपनी को कि आप डी एस सी की जगह आप ई वी सी के थ्रू अपनी रिटर्न फाइल कर लीजिए, G S T R three B, G S T R one, वो भी उन्होंने वापस ले ली है एक, एक नवंबर से। वो अभी रिसेंटली मैंने वीडियो अपलोड की है, अगर आपने मिस कर दी है तो आप देख लीजिएगा। तो इसीलिए मैं आपको रिपीटेडली बोल रही हूँ कि अगर आपके पास मौका है G S T R four और टेन की फ़ीस बचाने का तो उसे बचा लीजिए, क्योंकि गवर्नमेंट जिस हिसाब से चल रही है समझ नहीं आ रहा है वो किस हिसाब से चल रही है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रख करके चलनी है जो डेट्स अभी आपकी आ रही हैं। अब बात आती है हमारी जो TAX AUDIT को लेकर के काफ़ी ज़्यादा क्वेरीज आ रही है कि TAX AUDIT की DATE EXTEND होगी या नहीं। जी हाँ, वहाँ पे पूरी पूरी उम्मीद है, ninety nine point ninety nine percent उम्मीद है कि आपकी TAX AUDIT की डेट को EXTEND किया जाएगा। गवर्नमेंट कंसीडर कर रही है, मैंने वीडियो भी अपलोड की थी कि गवर्नमेंट जो है कंसीडर कर रही है उसकी DATE EXTENSION के लिए। अब कितना आपको एक्सटेंशन दिया जाएगा वो भी कह नहीं सकते, वो जब तक नोटिफिकेशन या गवर्नमेंट की तरफ से कोई इन्फॉर्मेशन नहीं आ जाती तो एक्सटेंशन तो आपको मिल जाएगी। मान लीजिए कि लास्ट वीक तक या एक दो दिन पहले तक दशहरे के बाद आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आपको एक्सटेंशन दे दी जाएगी, नोटिफिकेशन आ जाएगी। तो TAX AUDIT के लिए एक्सटेंशन यहाँ पे कही जा सकती है, मिल जाएगी। G S T R nine nine C के लिए मैंने आपको बता दिया है। GST RETURNS की डेट को लेकर के एक्सटेंशन मिलनी चाहिए। गवर्नमेंट ने खुद ये G S T N ने कबूला है कि GST portal जो है वो काफ़ी समय तक बंद रहता है, काफ़ी टेक्निकल ग्लिचेस उसके अंदर रहते हैं। जो हमारी लास्ट डेट थी थ्री बी फाइल करने की सितंबर मंथ की, तब तक भी पोर्टल अच्छे से वर्क नहीं कर रहा था। और सितंबर मंथ की थ्री बी कितनी इंपॉर्टेंट है, गवर्नमेंट ने अपने जो रूल्स हैं वो दोबारा से लागू कर दिए। तो सितंबर मंथ की जो हमारी थ्री बी थी वो कितनी इंपॉर्टेंट थी आप सभी को पता है। और पोर्टल उसी टाइम जो है पोर्टल के अंदर भी टेक्निकल ग्लिचेस थे, ठीक से काम नहीं कर रहा था, जिसकी वजह से काफ़ी सारे टैक्स पेयर की जो रिटर्न है वो मिस हो गई है।
तो GST returns के अंदर एक एक्सटेंशन मिलनी चाहिए, इसकी उम्मीद भी है कि एक्सटेंशन मिल जाएगी, लेकिन एमनेस्टी स्कीम को लेकर के गवर्नमेंट कहीं भी कोई भी विचार नहीं कर रही है। तो आपको एमनेस्टी स्कीम के लिए मैं अभी यही कहूँगी कि शायद ही आपको वहाँ पे एक्सटेंशन मिले, शायद ही उस स्कीम में एक्सटेंशन मिले। GST रिटर्न ड्यू डेट्स में एक्सटेंशन मिल सकती है, जैसा कि अभी मैंने आपको बताया कि पोर्टल ठीक से वर्क नहीं कर रहा था, लेकिन किस मंथ के लिए एक्सटेंशन मिलेगी, क्या मिलेगी, अभी तक इससे रिलेटेड कोई अपडेट या न्यूज़ नहीं है। तो ये थी हमारी एक्सटेंशंस को लेकर के अपडेट। और अभी जो आपको काम करने हैं, जो G S T R nine nine C के काम है, वो आप कर लीजिए। एक्सटेंशन मिलती है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं मिलती है तो आप अपना काम समय पर कर लीजिए, क्योंकि फिर बाद में आपकी जो लेट फीस एंड पेनल्टीज़ है उससे ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है।